नमस्का एशारीजियों में आपका स्वागत है मैं प्रिया आपके साथ उत्राकाशी के सिल्क्यारा टेनल में 12 नवंबर को 41 मजदूर फस गए थे एक्सपर्ट्स की मदद से सबी मजदूरों को 17 दिन टेनल से बहार निकाला गया था हाला कि ऑपरेशन के फाइनल स्टेज में रेट हॉल माइनर्स ने एहम भूमी का निभाई थी उत्राखंड सरकार ने 21 दिसंबर को इनका सम्मान किया था उत्राखंड के मुख्यमंतरी पुशकर सिंग धामी ने 12 रेट माइनर्स को शॉल और 50-50 हजार रुपे का चेक दे कर सम्मानित किया था दो दिन बाद अब इन रेट माइनर्स ने चेक को केश कराने से इनकार कर दिया है इनका कहना है कि हमने जो काम किया उसके लिए हमारा उचित सम्मान नहीं हुआ रेट माइनर्स के लीडर वकिल हसन ने कहा कि जब मशीनों की मदद से टनल में फसे श्रमी को तक नहीं पहुचा जा रहा था तब हमने बिना किसी शर्द के मदद की अपनी जान जोकिम में डाल कर हातों से ड्रिलिंग की हम सीएम धामी के इस कदम की सरहार ना करते हैं लेकिन राशी से संतुष्ट नहीं है हम सभी ने चेक केश नहीं कराने का फैसला किया है वकीन ने कहा कि जिजिन हमें चेक दिये गए थे मैंने उसी दिन सीएम धामी से असाहमती जाहिर की थी हमें अधिकारियों ने आशोसंद दिया जिसके चलते हम वापस लोटाए हमें लगा कि एक दो दिन में सरकार हमारे लिए नई गोशना करेगी यदि अधिकारियों का किया वादा पूरा नहीं होता है तो हम अपने चेक वापस कर देंगे हसन ने रेट माइनर्स को परमाने नोकरी दिये जाने की बात कही है एक और श्रमिक मुन्ना का कहना है कि टनल में फसे श्रमिकों को बचाने के लिए हम मोद के मुँ में चले गए अपने परिवार वालों की भी बात नहीं मानी पचास हजार रुपे बहुती मामुली रकम है इसी के साथ मैंने रहे है एशा इस इंडिया के साथ